नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परीचे दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहधि महतो पून जानकारी को ले करके जहां आज का हमारा टॉपिक है हो सकता है कि घुटने बदलवाने की जरूरत ही ना पड़े दस दिन करके तो देख लीजिए अगर घ एप बढ़ने लग गया हो घुटनों की ग्रीस चिकना हट हट गई हो खत्म या घुटनों में दर्द हो रहा हो इन सफी कारणों को दूर करके आपके घुटनों को नया जीवन देने के लिए जानिये अद्भूत घरेलू उपाए दरसल घुटनों में ग्रीस कहना एक अनप बैठते अत्यदिक डर्द होता है घुटनों से आवाज भी आती है फिर इसको लोग ये भी कह देते हैं कि घुटनों में गैप बढ़ गया है यह प्रियोग अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इस प्रियोग के दोरान कुछ चीजों का पालन करना होगा फिर कोल ड्रिंक्स फास्ट फूड तली हुई चीजें बंद करनी होंगी आपको अगर आपका खड़ा रहने का काम है तो दस दिन छुट्टी कर लीजिए पानी कभी भी खड़े होकर नहीं पीना है पहले घुटनों के बल या पालती मार कर बैठ जाना है उसके बाद ही पानी प फास्ट फूट गेहुं की रोटी बंद कर दीजिए जो या बाजरे जिसमें गेहुं जो चना मिश्रित भी हो सकता है इसकी रोटी खानी है आपको यह समस्या अधिकतर बुढ़ापे में आती थी मगर अभी यह हमने जो आपको बताया इन कारणों के कारण जिन में वजन ब अधिक सेवन करना मुख्य कारण है तो इससे बचने के लिए हम आपको प्रयोग बता रहे हैं इनको कीजिए आपको रिजल्ट मिल जाएगा सबसे पहला प्रयोग 10 दिन के लिए सहजन का विरिक्ष अक्सर मिल जाता है तो आपको इसकी छाल ले लेनी है सहजन की छाल 10 ग्र थाई रहने तक धीमी आज पर पकाएं फिर इसको उतार कर अच्छे से इस पावडर को पानी में निचोड़कर फिर इसको छाल ले किसी कपड़े की मदद से और इसको घूट घूट कर पी ले पालती मार कर ध्यान रखें यहीं प्रयोग आपको दिन में कम से कम 3-5 बार करन है दूसरा प्रयोग 10 दिन के लिए शलकी एक आयुरुवेदिक जड़ी बूटी है जिसमें बोसो वेलिक एसिड नामक सुजन को कम करने वाला ट्राइपेनौएड शामिल है बोसो वेलिक एसिड आश्टियो अर्थराइटिस और रुमेटी इस बोसो वेलिक एसिड आश्ट पहले तो इस पेंड की छाल 10 ग्राम दो गलास पानी में गर्म करें और एक चोथाई यानि कि एक बटा चार रहने पर इसको पी लें ऐसा दिन में 3-5 बार करना है अगर स्थिती ज्यादा कठेन है तो इस काढ़े में 1 ग्राम लोबान गोंद जो इसी पेंड की गोंद होती ह है वो भी डाल दें या इसकी गुंद को दूध में डाल कर भी पी सकते हैं आप यह जो दोनों प्रयोग मैंने बताया इन में से कोई भी प्रयोग आप अपना सकते हैं पहले प्रथम वाला प्रयोग करने की कोशिश करें अगर ना हो पाए तो आप दूसरा वाला प्रयोग क इसके साथ में रात को सोते समय 5 बादाम, 11 मुनक्के, 7 अखरोट, 5 खजूर, इन सभी चीजों को एक साथ पानी में भींगो कर रात्री में रख दें, और सुबह नाश्टे से पहले खाएं, और साथ में गर्म दूध पिएं, इस दूध में लुबान की गूंद एक ग्राम डा करें आप, नारियल की सुखी गीरी भी घुटनों के दर्द के लिए बहुत अच्छे और शदी है, रोजाना 30 ग्राम सुखा नारियल खाएं, घुटनों पर दिन में दो बार नारियल के तेल की मालिश गुलाई से करें, इससे घुटनों के दर्द में अद्भुत लाव होत है, अलसी एक से तीन चमच चबा चबा कर खाएं, अगर गर्मी हो तो अलसी को दही के साथ चबा चबा कर खाएं, घुटनों के लिए मसाज, एक छोटा चमच सोट का पावडर लिजे और इसमें थोड़ा सर्सों का तेल मिलाईए, इसे अच्छी तरह मिला कर गारा घुटनों के दर्द में बहुत जल्दी हराम मिलेगा, और घुटनों के बीच जो गृष्ष खत्म हो गई है, जो चिकनाहट खत्म हो गई है, उसमें दस दिन में ही आराम दिखेगा, अगर आराम दिखे तो इस प्रयोग को जब तक पून आराम न मिले, तब तक आप दोहर रहा सकते हैं, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए घुटनों के दर्द से छुटकारा पाने के लिए, अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे, एक और जानकारी को ले करके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों